एपिसोड नंबर 90 की स्टार्टिंग होती है और रोइंग किंग अपने डैड से कह रहा होता है, डैड, यहाँ का चिकन सूप बहुत ही बढ़िया है तो मैंने उसे दो बॉल का ऑर्डर दिया है, एक तो मॉम के लिए और एक लियान के लिए। उसके डैड ये बात सुन खुश होती हुई कहते, सच में तुम बहुत ही ज़्यादा थॉटफुल हो और तुम कितना ख्याल रखते हो लियान का। रोइंग किंग कहता है, नहीं नहीं, मैं इतना ख्याल नहीं रख पाता जितना आप रखते थे मॉम का। और मैंने सुना है कि आप मॉम को विदेश ले गए थे और जब वो बीमार हो गई थी तो आपने अपने बिज़नेस पर भी ध्यान नहीं दिया था। गाइस अगर किसी को कंफ्यूजन हो रहा होगा तो ये लियान के डैड है। और फिर वो रोइंग किंग से कहते, खैर वो हमारी एक लौती बेटी है, मुझे उसे बचाना था, भले ही मैं एक दिवालिया क्यों ना हो जाता। और उनकी ये बातें सुन रोइंग किंग मन में कहने लगता है, ऐसा लगता है कि वो अपनी जैविक बेटी को नहीं बचा सके, इसीलिए उन्होंने लगभग उसी उम्र की एक बेटी को गोद ले लिया और उसका नाम लियान रखा। और फिर लियान के डैड चेस करते हुए कहते, चलो फैमिली मैटर्स पर हम बाद में बात करेंगे, सबसे पहले खाना खा लेते हैं। और फिर सीन शिफ्ट होता है, रोइंग किंग हमें अपने ऑफ़िस में दिखाया जाता है, जहां पर वो उस डॉक्यूमेंट को देख कह रहा होता है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये गोद लेने के डॉक्यूमेंट्स है। इस आखिरी पेज पर ये और फिर ये कहकर वो उड़ जाता है। उसे इस तरह अचानक खड़ा होता देख वो भी व्यक्ति चौंक जाता है और फिर रोइंग किंग आगे बढ़ते हुए कहता है, तो जी अब मैं घर जा रहा हूँ और सारा काम अब मैं तुम पर छोड़ता हूँ। तब वो जोजी कहता है, हाँ ठीक है। और फिर सीन शिफ्ट होता हमें रात का समय दिखाया जाता है, जहाँ रोइंग किंग अपने घर पर डॉक्यूमेंट उन देखते हुए मन में कह रहा होता है, क्या मैंने सही अनुमान लगाया है? भले ही देवदूत अनाथालय मेरी मॉम द्वारा स्थापित किया गया हो, लेकिन फिर भी वो गोद लेने की प्रक्रिया को खुद नहीं संभालेंगी। और रोइंग किंग जो डॉक्यूमेंट देख रहा होता है उस पर लियो मेंगाई की सिग्नेचर होती है और इस रिपोर्ट के मुताबिक जेफ्यू और लियान की एक ही डेट ऑफ़ बर्थ है और इसी साल मॉम फिर वो पुरानी बातें याद करने लगता है जहाँ पर उसकी मॉम उससे कह रही होती है, रोइंग किंग तुम्हारी एक छोटी बहन आने वाली है, मैं पहाड़ पर गई थी पेंटिंग बनाने और तब मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। तब रोइंग किंग हैरानी से कहता है, क्या छोटी बहन? उसकी मॉम कहती है, हाँ, क्योंकि तुम पहले ही अपनी मॉम के बड़े बेटे हो और इसीलिए अब तुम्हारी एक छोटी बहन होनी चाहिए। अब रोइंग किंग हैरानी से कहता है, तो फिर मेरी छोटी बहन कहाँ है? उसकी मॉम कहती है, वो। फिर प्रेजेंट में रोइंग किंग कांपते हुए मन में कहने लगता है, तो क्या मॉम ने उस समय एक लड़की को जन्म दिया था और उस समय मॉम उससे नफरत करती थी, तो क्या उसने अनाथालय में उस बच्ची को दे दिया? फिर उसने एक लड़की को जेबीयू के पास छोड़ दिया, दूसरा मेंबर रॉन्ग फैमिली में चला गया। ये सब जानकर रोइंग किंग चौंक जाता है और कांपते हुए मन में कहने लगता है, अगर मैंने सही अंदाजा लगाया है तो क्या इसका मतलब ये है कि वो मेरी बहन है? और फिर रोइंग किंग उस डिनर की बातें याद करता है जहाँ जेबीयू ने जेफ्यू से कहा था तुम रोइंग किंग के साथ नहीं रह सकती। और फिर रोइंग किंग कहता है, और अब मुझे पता चला कि जेबीयू को ये जानने के बाद उसका रवैया अचानक क्यों बदल गया था। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 90 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।